नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। Fantasy talent hub YouTube channel में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों कल जो है वो दो मैचेस खेले जाएंगे PSL के। पहला जो मैच है वो मुल्तान और इस्लामाबाद के बीच में होगा, जिसे हम इस वीडियो में कवर करेंगे। दूसरा वीडियो भी आपको प्रोवाइड कराएंगे, तो अभी इस वीडियो को पूरा देखना कि कौन सा ट्रेंड चल रहा है, किसे कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना है, मुल्तान के प्लेयर्स ही बेहतर करेंगे या फिर इस्लामाबाद के प्लेयर भी कुछ आपको अच्छा करके देंगे। तो वीडियो को पूरा देख लेना, आपके काम की सारी इन्फॉर्मेशन आपको वीडियो में प्रोवाइड कराएंगे। साथ ही जीएल में कौन से रिस्की कैप्टन वाइस कैप्टन हो सकते हैं उसके बारे में भी हमारा डिस्कशन होगा। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं वेन्यू के बारे में। लेकिन अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन पर प्रेस कर देना, जिससे सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। आईपीएल का भी दोस्तों स्केड्यूल आ चुका है। अब आईपीएल के शेड्यूल के बाद में तो आपको ज़रूरी हो जाता है कि Telegram को भी ज्वाइन कर लें, क्योंकि वहाँ पर भी आपको अपडेट्स मिलते रहेंगे। तो Telegram का जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इस पर क्लिक करके आप लोग हमें Telegram पर ज्वाइन कर सकते हैं। अब सबसे पहले वेन्यू पर डिस्कशन होगा दोस्तों। मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम पर यह मैच होगा। लगातार इस मैदान पर तीसरा चौथा मैचेस ये होने वाला है। अब टोटल इस मैदान पर छः मैचेस हो चुके हैं, जिनमें से चार बार पहले बैटिंग करने वाली टीम ने और दो बार सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने मैच को विन किया है। अच्छा बैटिंग विकेट है यहाँ पे दोस्तों, बिल्कुल सपाट विकेट हमने देखा है, जबकि पिछला जो मैच हुआ था वो बिल्कुल फ्रेश विकेट पर खेला गया था। उसके बावजूद भी हमने देखा गया जो फ्रेश विकेट इतना फ्रेश था कि बल्लेबाजों ने धूम मचा दी थी। पहली पारी में मुल्तान ने दो सौ दस रन किए और पेशावर सेकंड इनिंग में एक सौ चौवन रनों का स्कोर कर पाई थी। अब रायले ratio 75 नंबर तीन पर बैटिंग कर रहे थे। यहाँ पे जो मोहम्मद रिजवान थे उन्होंने भी अर्धशतक लगाया था और दूसरी तरफ सेम अयूब ने 53 का स्कोर किया। आप ये मान के चलिएगा कि इतना अच्छा बैटिंग विकेट है कि कोई भी बल्लेबाज जो थोड़ी सी अच्छी बल्लेबाजी कर सकता है वो इस मैदान पर आपको स्कोर करके दे जाएगा। अब अगर हम बात करें पावर प्ले की, तो यहाँ पे पावर प्ले में विकेट जाने के जो चांसेस है वो थोड़े से कम रहेंगे, क्योंकि बहुत हद तक बैटिंग विकेट है। आप यहाँ पे देखिएगा फ़खर ज़मान ने छियासठ किया था पहले मैच में। यहाँ जैसन रॉय हाईएस्ट स्कोरर थे 110 रन के अपने टीम के स्कोर में, और यहाँ पे आप देख सकते हो कि रायले ratio ने 75 किया विथ रिजवान के। तो दूसरी तरफ सेम अयूब ने स्कोर किया, रायले रोशो ने यहाँ स्कोर किया और यहाँ पे रिजवान ने स्कोर किया था। तो इतना मान के चलिएगा ये वो ग्राउंड है जहाँ पर आप बल्लेबाज को अपना कैप्टन वाइस कैप्टन बनाएंगे और बैट्समैन में भी टॉप थ्री आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। टॉप थ्री में अगर आपके पास बेहतर बल्लेबाज है तो ये मान के चलिएगा कि आप उनको टीम में रखें और उन्हें अपना कैप्टन वाइस कैप्टन बना दीजिएगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ से दोनों टीमों के हेड टू हेड परफॉर्मेंस के बारे में। दोस्तों अगर आप लोगों को मेरा वीडियो समझ आता है, अगर आपको लगता है कि मैं आपको कुछ बता पा रहा हूं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करो, साथ ही कमेंट करके बताओ कि क्या और कुछ नया हम आप लोगों के लिए कर सकते हैं। अब दोस्तों दोनों टीमों ने खेले हैं टोटल ग्यारह मैचेस। मुल्तान ने छः मैचेस को विन किया है, इस्लामाबाद पाँच मैचेस को विन कर पाई है। पिछले साल जब ये दोनों टीमें आमने सामने हुई थी उसमें डॉसन ने बाईस का स्कोर किया था और मोहम्मद मूसा के 26 थे और डॉसन ने तीन विकेट भी निकाले थे। तो दूसरी तरफ रिजवान के इक्यावन रन थे, डेविड विले ने 28 किया था, आसिफ अफरीदी और इमरान ताहिर के दो दो विकेट थे। इसके नीचे अगर हम बात करें तो शान मसूद का 43 था, रायले रोशो ने 67 का स्कोर किया, टिम डेविड के 71 थे, डेविड विले और खुशदिल शाह ने तीन तीन विकेट निकाले। खुशदिल शाह के तीन विकेट का एक रीज़न है जो मैं आपको आगे दिखाने वाला हूं। और शादाब खान के यहाँ पे 91 रन थे। अब दोस्तों बात करें अगर दोनों टीमों के परफॉर्मेंस के बारे में, हेड टू हेड रिकॉर्ड दोस्तों ऐसा है कि पिछले साल बहुत सारी जो चेंजेस थे इस बार हमने देखे भी है। मतलब पिछले साल क्या हुआ था कि जो टीम थी वो थोड़ी डिफरेंट थी, इस साल कुछ टीमें बदलाव हुए हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं दोस्तों मुल्तान सुल्तान के बारे में। तो वेन्यू रिकॉर्ड जो आपके सामने है उसमें रिजवान ने इस मैदान पे तीन पारियों में एक सौ उनहत्तर रनों का स्कोर किया है। शान मसूद ने इस मैदान पे छः पारियों में एक सौ तिहत्तर किया, इनके पास में एक पचास है। रायले ratio दोस्तों दो बार पचास से ऊपर का स्कोर कर चुके हैं, लगभग डेढ़ सौ का एवरेज है इनका। और डेविड मिलर की बात करें तो दो पारियों में अड़तालीस रन, कायरन पोलार्ड दो में पैंतीस और खुश दिल शाह ने चार पारियों में पैंसठ रनों का स्कोर इस मैदान पर किया है। और गेंदबाजी की बात करें तो ब्रेथवेट के पास में एक विकेट है, ओसामा मीर तीन पारियों में छः विकेट निकाल चुके हैं, अब्बास अफरीदी के पास में चार विकेट है, समीन गुल के पास में दो और एहसान उल्ला तीन पारियों में दस विकेट इस मैदान पे निकाल चुके हैं। अभी तक की अच्छी गेंदबाजी, सबसे बेहतर गेंदबाजी जो की है वो एहसान उल्ला ने की हुई है। अब दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले अगर हम बात करें प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन में जो ओपन करने आएंगे उनके बारे में, तो शान मसूद है। दोस्तों इतना अच्छा बैटिंग विकेट है उसके बावजूद भी ये स्कोर नहीं कर पा रहा है, बंदा स्ट्रगल कर रहा है, लेकिन इनके पास में फुल अपॉर्चुनिटी है क्योंकि इस मैदान पे बैटिंग करना आसान है। छः पारियों में एक सौ अठहत्तर रनों का स्कोर और 30 के एवरेज को इन्होंने मेंटेन किया है इस्लामाबाद के सामने। आप इन्हें जीएल में अपना कैप्टन बना के चलिएगा दोस्तों, क्योंकि अगर टॉप ऑर्डर स्कोर तो कर रहा है, हालांकि ये खिलाड़ी स्कोर नहीं कर पा रहा, लेकिन आप क्या देखेंगे इनका सिलेक्शन परसेंटेज कम होता जा रहा है। बैटिंग तो ईजी है, अब इनसे हो नहीं रही है, टाइम खराब चल रहा है, लेकिन ये मान के चलिएगा कि आपको एक आध एक मैच में अभी रिसेंटली जब इस मैदान पर जब तक मैचेस हो रहे हैं आप इन्हें अपना कप्तान ज़रूर बनाइएगा, खासतौर से जीएल के अंदर। इसके बाद उनतीस पारी एक हज़ार सत्तर रन, उनतालीस का इनका एवरेज है, नौ बार ये पचास से ऊपर का स्कोर कर चुके हैं और पहले बैटिंग करते हुए छः पचास है। खासतौर से जब ये पहले बैटिंग कर रहे हो ना तब थोड़ा नज़र रखिएगा। और सेकंड बैटिंग करते हुए तीन पचास है। लेग ब्रेक के सामने 20 का एवरेज रहता है। अब चूंकि शादाब खान पावर प्ले में तो आने से रहे तो ये तो इनको प्लस पॉइंट मिल जाएगा, क्योंकि शादाब खान पावर प्ले में नहीं आएंगे तो आउट होने के चांसेस जो हैं वो इनके थोड़े से कम रहते हैं। फिर इसके बाद मोहम्मद रिजवान, इस बंदे की कोई वीकनेस है नहीं, इस्लामाबाद के खिलाफ 40 के एवरेज मेंटेन कर रहे हैं, तीन बार 50 से ऊपर का स्कोर ये कर चुके हैं, जिसमें पहले बैटिंग करते हुए दो पचास है और सेकंड बैटिंग करते हुए एक बार 50 से ऊपर का स्कोर है। तो ये खिलाड़ी वैसे भी बेहतर कर रहा है, एक बार 75, एक बार 66, एक बार 28 नोट आउट कर चुके हैं। आपको ग्लव से भी स्कोर मिलेगा। तो रिजवान तो आपके कंफर्म पिक, साथ में स्मॉल लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस है। फिर आते हैं नंबर तीन पे रायले रोशो।
रायले रोशो 10 पारी एक सौ उनसठ रन, एक बार 50 से ऊपर का स्कोर इन्होंने भी किया है इस्लामाबाद के सामने, जो कि पहले बैटिंग करते हुए किया था। और इनको राइट आर्म फास्ट बॉलर से समस्या होती है, दूसरी इन्हें राइट आर्म मीडियम के सामने भी थोड़ी दिक्कतें हैं। अगर आप चाहो तो आप यहाँ पे देखोगे टॉम करन, फ़हीम अशरफ और वसीम जूनियर जो है वो इन्हें परेशान थोड़ा बहुत कर सकते हैं। शादाब खान जो कि पहले भी इन्हें तीन बार आउट कर चुके हैं, तो ये एक बैटल आपको देखने मिलेगी। हालांकि दोस्तों बैटिंग विकेट है तो मैं ये मीडियम फास्ट बॉलर वाला तो बिल्कुल सेक्शन हटा देना चाहता हूँ। अभी मैं देखूंगा सिर्फ शादाब खान शादाब खान और रायले रोशो की बैटल, क्योंकि ये जो पहले तीन बार आउट किया है ना, ये बड़ा कमाल है। आप यहाँ पे स्ट्राइक रेट भी देखोगे तो 93 का है। इसके बाद दोस्तों अगला जो नाम है वो है डेविड मिलर का। तेईस और पच्चीस ये रिसेंट परफॉर्मेंस है, लास्ट मैच not out थे, काफ़ी अच्छी बैटिंग चल रही थी। चौवन पारी बारह सौ उनतालीस रन, छत्तीस का एवरेज है। दोस्तों अगर ये टीम पहले बैटिंग कर रही है ना तो आप मिलर को अपनी टीम में कैप्टन रखिएगा जीएल के अंदर, और पांच बार पचास से ऊपर का स्कोर है, क्योंकि अगर बाई चांस ऐसी कंडीशन बनती है कि टॉप ऑर्डर जल्दी विकेट देता है। अब चूंकि बैटिंग विकेट है तो आप बल्ले से स्कोर तो मिडिल ऑर्डर से भी देख सकते हो, लेकिन अगर बाई चांस ऐसी कंडीशन बन जाती है कि टॉप ऑर्डर किसी कारणवश जल्दी आउट होता है तो मिलर आपको कैप्टन लायक स्कोर करके दे सकते हैं। और इन्होंने दो बार पचास पहले बैटिंग करते हुए, तीन बार सेकंड बैटिंग करते हुए दिया है, और राइट आर्म फास्ट बॉलर और right left arm fast bowler के सामने इन्हें दिक्कत होती है, और ये दोनों ही गेंदबाज आपको सामने वाली टीम में नहीं मिलेंगे। फिर इसके बाद दोस्तों कायरन पोलार्ड, कायरन पोलार्ड ने 15 और 20 रनों का स्कोर किया, सात पारी 215 रन, 35 का एवरेज है, दो बार 50 से ऊपर का स्कोर ये इस्लामाबाद के सामने कर चुके हैं। पुराना रिकॉर्ड बड़ा कमाल है और पिछले एक साल के अंदर 33 का एवरेज है। लास्ट मैच में भी दोस्तों धुआंधार बल्लेबाजी की, पहली ही गेंद पर सिक्स लगा दिया था। और पहले बैटिंग करते हुए तीन पचास है, सेकंड बैटिंग करते हुए एक पचास है। अब चूंकि गेंदबाजी करना लगभग बंद सी कर दी है तो सिर्फ बैटिंग के लिए तो मैं अभी इन्हें टीम में पिक नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि दोस्तों इनका बैटिंग डाउन थोड़ा सा नीचे रहेगा, बैटिंग विकेट है, बैटिंग के विकेट जाने के चांसेस कम ही रह रहे हैं, तो इनके बैटिंग आने के चांस भी कम हो जाते हैं। इनको ऑर्थोडॉक्स से दिक्कत होती है, दूसरी ऑफ ब्रेक से है। अब ये दोनों गेंदबाज भी आपको सामने वाली टीम में नहीं मिल रहे हैं। फिर इसके बाद दोस्तों खुशदिल शाह, जिन्होंने छः पारियों में चौहत्तर किया है और दो पारी में चार विकेट इस टीम के सामने निकाले हैं। इसका रीज़न मैं आपको आगे दिखाऊंगा। और उनतीस पारियों में 548 रन, एक बार 50 से ऊपर का स्कोर है। अगर गेंदबाजी करते हैं तो जीएल के वाइस कैप्टनसी की बहुत अच्छी चॉइस है, ध्यान रखिएगा। अगर खुशदिल शाह गेंदबाजी करें अपने कम से कम तीन ओवर की, तो ये वाइस कैप्टनसी की अच्छी चॉइस है। पहले गेंदबाजी करते हुए सात विकेट है, सेकंड गेंदबाजी करते हुए सत्रह विकेट निकाले हैं। इन्हें राइट आर्म फास्ट बॉलर से समस्या होती है और अभी जो इस्लामाबाद है उसके पास में कोई भी फास्ट बॉलर नहीं है। फिर है दोस्तों यहाँ पे कार्लोस ब्रेथवेट, एक विकेट मिला पिछले मैच में इस्लामाबाद के सामने, एक दो पारियों में दो विकेट है और पिछले एक साल के अंदर 217 रन और 46 विकेट निकाल चुके हैं। कार्लोस ब्रेथवेट को आप टीम में पिक कर सकते हो मिनिमम एक से दो विकेट्स के लिए। और इसके बाद अगर हम देखें तो इन्होंने दोनों पारियों में तेईस तेईस विकेट निकाले हैं। हालांकि पहली पारी की गेंदबाजी ज़्यादा बेहतर रही क्योंकि डेथ ओवर तक गेंदबाजी कर लेते हैं।
इसके बाद दोस्तों उसामा मीर, तीनों मैचेस में इन्होंने विकेट निकाल कर दिए अपनी टीम को, लेग ब्रेक गेंदबाजी करते हैं और सात पारियों में सात विकेट है, जबकि देखा जाए तो टी ट्वेंटी में चौंतीस पारियों में उनतीस विकेट इन्होंने निकाले हैं। पहले गेंदबाजी करते हुए बीस में तेरह है, तो सेकंड गेंदबाजी करते हुए चौदह पारियों में सोलह विकेट इनके खाते में दर्ज है। इसके बाद दोस्तों एहसान उल्ला इतने बेहतर गेंदबाज है नहीं जितने बेहतर इन्हें विकेट मिल रहा है। हालांकि अगर विकेट मिल रहे हैं तो आपको टीम में रखने में कोई हर्ज होना नहीं चाहिए। और देखा जाए तो दोस्तों इनका अगर आप वाइस कैप्टन जी का सिलेक्शन देखोगे ना, बहुत बढ़ चुका है। बहुत सारे लोग अब इन्हें वाइस कैप्टन बना रहे हैं, लेकिन मैं बता दूं कि जिस तरह की गेंदबाजी मैंने इनकी देखी है, मुझे नहीं लगता है कि ये प्रॉपर विकेट टेकर गेंदबाज हैं। हालांकि अभी तक विकेट मिल रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। और पाँच पारी में ग्यारह विकेट निकाल चुके हैं। पहले गेंदबाजी करते हुए चार में आठ हैं, जिसमें एक बार पाँच विकेट भी इन्होंने निकाले हैं। और इसके बाद अब्बास अफरीदी दोनों पारियों में दो दो विकेट है। पहले इस्लामाबाद के खिलाफ खेल चुके हैं, जिसमें एक विकेट निकाला है और ग्यारह पारी ग्यारह विकेट इनके खाते में दर्ज है। और अंत में है समीन गुल, बाईस पारी पच्चीस विकेट, पहले गेंदबाजी करते हुए चौदह में नौ है और सेकंड गेंदबाजी करते हुए आठ पारी में छः विकेट है। इस टीम की तरफ से पावर प्ले में एहसान उल्ला, समीन गुल और ब्रेथवेट आपको मिल जाएंगे और डेथ में अब्बास अफरीदी, एहसान उल्ला और कार्लोस ब्रेथवेट आपको नजर आएंगे। अब दोस्तों यहाँ से आते हैं सीधे जो दूसरी टीम है उसकी तरफ, इस्लामाबाद यूनाइटेड। ग्राउंड रिकॉर्ड मिलेगा नहीं क्योंकि ओनली छः ही मैचेस इस मैदान पर खेले गए हैं, जिनमें से इस्लामाबाद के कुछ एक दो प्लेयर ने खेला होगा, जैसे आजम खान ने एक पारी में छः रनों का स्कोर इस मैदान पर किया है। बाकी दोस्तों अब हम रिकॉर्ड्स को अगर चेक करें तो सबसे पहले आते हैं हसन नवाज पे। नए प्लेयर है, मात्र टोटल छः ही मैचेस खेले टी ट्वेंटी में, जिसमें एक सौ आठ रन है। सात रन पिछले मैच में स्कोर किया था। अगर आप इनका छः मैचेस का स्ट्राइक रेट भी देखोगे तो महज एक सौ सोलह का है, तो कोई ताबड़तोड़ बल्लेबाज तो नज़र नहीं आए हैं मुझे। और दोस्तों अगर ऐसा प्लेयर आपको मिलता है तो पावर प्ले में विकेट जाने के चांस बनते हैं और टॉप ऑर्डर का जो हम कह रहे हैं कि स्कोर कर रहा है तो यहाँ पे स्कोर ना होने के चांस भी बन जाते हैं। ऐसा ही दोस्तों पॉल स्टर्लिंग के साथ भी है। पॉल स्टर्लिंग हालांकि ऐसा नहीं कि स्कोर नहीं कर सकते, आप इनके खाते में शतक भी देखोगे पिछले एक साल के अंदर, लेकिन रीज़न क्या है कि पॉल स्टर्लिंग जो है वो मिस और हिट वाले प्लेयर है, जो आप इनके एवरेज से अंदाज़ा लगा सकते हो कि चौबीस का एवरेज है। बंदे ने छः पचास भी लगाई है, एक शतक भी लगाया, उसके बावजूद भी अगर इनका चौबीस का एवरेज है तो इसका रीज़न आप समझ सकते हो कि दोस्तों ये जो खिलाड़ी है ये प्योर मिस और हिट वाला प्लेयर है। बिल्कुल ये मान के चलिएगा कि आड़े बल्ले से गेंद खेलेगा, बल्ले पर गेंद प्रॉपर आता रहा, जैसे सपाट पिच है तो बैट पर बॉल आने के चांस ज़्यादा है, इसीलिए मैं इन्हें टीम में पिक कर सकता हूँ अपनी स्मॉल लीग के लिए। और जीएल में कैप्टन वाइस कैप्टनसी की इनके लिए सलाह है, बिल्कुल आंख बंद करके एक टीम में कप्तान बनाइएगा इन्हें, एक टीम में शान मसूद को। इसके बाद कमजोरियों की लिस्ट थोड़ी लंबी है, लेकिन ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज ज़्यादा परेशान करता है, बारह का एवरेज है और right arm left arm fast, right arm fast और लेफ्ट आर्म मीडियम मौजूद नहीं है सामने वाली टीम के पास में। एहसान उल्ला थोड़ी अच्छी गेंदबाजी, थोड़ी पेस के साथ में गेंदबाजी कर लेते हैं, लेकिन अभी प्रॉपर अगर देखा जाए तो ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज इन्हें ज़्यादा परेशान कर रहा है, बारह का एवरेज है।
इसके बाद आते हैं दोस्तों आर वी दसन पे, इकतीस रन किया था। दोस्तों आर वी दसन टी ट्वेंटी के टी ट्वेंटी टाइप प्लेयर नहीं है, ये आप भी जानते हो और अच्छी तरीके से जानते होंगे, लेकिन दोस्तों बता दूं इतना, क्योंकि अगर इनकी खुद की टीम इन्हें टी ट्वेंटी में उतनी तवज्जो नहीं दे रही तो आप समझ सकते हो कि ये टी ट्वेंटी के उतने प्रॉपर प्लेयर नहीं है। लेकिन पिछले मैच में हुआ क्या, इकतीस का स्कोर किया, क्योंकि जिस ग्राउंड पर इन्होंने मैचेस खेले अभी तक, पिछले दोनों ग्राउंड ऐसे हैं जहाँ पर बैटिंग बहुत अच्छी हो रही है, इसीलिए आपने इनके बैट से इकतीस रनों का स्कोर भी देखा। अब चूंकि इनका सत्ताईस का एवरेज है और चौदह पारियों में महज एक पचास कर पाए, जबकि टॉप ऑर्डर में ही मैक्सिमम मैक्सिमम मैचेस पे बैटिंग करते हैं। और यहाँ पे अगर देखें तो पहले बैटिंग करते हुए एक पचास इनके खाते में दर्ज है। लेफ्ट आर्म मीडियम दिक्कत करता है, छः का एवरेज है और राइट आर्म ऑफ ब्रेक के सामने पाँच का एवरेज है। तो ये ज़रा देखने वाली बातें हैं कि इनको लेफ्ट आर्म से और राइट आर्म से परेशानी ज़रूर है, लेकिन ये दोनों गेंदबाज है अभी आपको सामने वाली टीम के पास में मिलेंगे नहीं। ज़्यादातर गेंदबाज राइट आर्म मीडियम है सामने वाली टीम के पास में। फिर एक कॉलिन मुनरो अट्ठावन स्कोर किया था और रन आउट हुए थे दोस्तों, चार पारी छियासी रन, मुल्तान के सामने इक्कीस का एवरेज है। वैसे उनतीस का एवरेज और आठ बार पचास से ऊपर का स्कोर है। वीकनेस कोई भी नहीं है इनकी, ये बंदा आपको स्कोर करके दे सकता है। इसके बाद आज़म खान है, चवालीस रनों का स्कोर किया, चार पारी पैंतालीस रन है और सत्रह का हाईएस्ट स्कोर है मुल्तान के सामने। और पिछले एक साल की अगर बात करें तो उनतीस का एवरेज, पाँच पचास और एक शतक ये लगा चुके हैं। पहले बैटिंग करते हुए चार पचास और एक शतक है। दोस्तों आज़म खान को आप जीएल में वाइस कैप्टन के तौर पे पिक करके ज़रूर देखिएगा। इसके बाद दोस्तों अगर कमज़ोरी की बात करें तो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने इनका ग्यारह का एवरेज है। मैंने आप लोगों से कहा था कि खुशदिल शाह को विकेट क्यों मिले थे, ये रीज़न है, आप देख रहे हैं ना, Khushdil Shah left arm orthodox repeat हुआ है। फिर आसिफ अली, नौ पारी एक सौ छः रन, तेरह का एवरेज है और यहाँ पे right arm medium, left arm medium और राइट आर्म फास्ट बॉलर इन्हें परेशान कर रहे हैं। आसिफ अली हमेशा लास्ट के दो ओवर के लिए ही काम आते हैं, इस बात का ध्यान रखना। और रही बात दोस्तों इनकी गेंदबाजी की, मतलब इनकी परेशानियों की, तो ब्रेथवेट, एहसानुल्लाह, समीन गुल, अब्बास अफरीदी सभी इन्हें परेशान करने वाले हैं। फिर आते हैं दोस्तों टॉम करन पे, लास्ट मैच में दो विकेट मिले थे, थोड़ी बहुत बल्लेबाजी भी कर लेते हैं, हालांकि बैटिंग डाउन नीचे ही रहेगा। छब्बीस का एवरेज है पिछले एक से दो सालों में और सत्रह विकेट निकाले हैं। थोड़े से महंगे साबित ज़रूर होते हैं, लेकिन अगर डेथ ओवर में गेंदबाजी करते हैं तो चांस बन सकता है विकेट का। और इसके बाद शादाब खान, पिछला मैच फ्लॉप था, लेकिन यहाँ कुछ स्पिन को विकेट मिले हैं, क्योंकि अब अगर आप उसामा मीर को देखोगे तो उन्होंने इस मैदान पे विकेट निकाले हैं। तो ऐसे में जो शादाब खान है इस मैच के लिए आपके लिए अच्छे पिक है। आप चाहो अगर ये अपना बैटिंग डाउन ऊपर करते हैं तो आप इन्हें अपना कैप्टन भी बना सकते हो। और दस पारियों में दस विकेट इनके खाते में दर्ज है मुल्तान के सामने। फिर इसके बाद दोस्तों फ़हीम अशरफ नौ पारी नौ विकेट है और पहले गेंदबाजी करते हुए सात विकेट निकाले, सेकंड गेंदबाजी करते हुए दो विकेट है। मोहम्मद वसीम के पास में दोस्तों आप यहाँ पे दो विकेट देखेंगे पिछले मैच में, और बता दूं कि इन्होंने चार पारियों में आठ विकेट निकाले हैं मुल्तान के सामने, और जो सारे विकेट है वो पहले इनिंग में ही निकाले हैं। तो फर्स्ट इनिंग का परफॉर्मेंस इनका बहुत बेहतर रहेगा। आप जीएल में रिस्क ले सकते हो कैप्टन वाइस कैप्टनसी का, और पिछले एक साल के अंदर, दो साल के अंदर सत्ताईस पारियों में इकतीस विकेट निकाले हैं।
और यहाँ से आप देखें तो पहले गेंदबाजी करते हुए इनके पंद्रह में बीस है और बारह में ग्यारह विकेट सेकंड इनिंग में है। फिर दोस्तों रोमान रीस दो विकेट है, तीन पारी में चार विकेट इनके खाते में दर्ज है और तिरतालीस पारी तिरतालीस विकेट इन्होंने अभी तक अपने टी ट्वेंटी करियर में निकाले हुए हैं। ये प्लेयर थोड़ा बेहतर है, काफ़ी अच्छे वेरिएशन का इस्तेमाल करता है, तो रुमान रईस को आपको टीम में कंफर्म पिक करना है। इस टीम की तरफ से रुमान रईस, फ़हीम अशरफ आपको पावर प्ले में दिखेंगे। डेथ में रुमान रईस, टॉम करन और मोहम्मद वसीम का इस्तेमाल किया जाने वाला है। कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात करें तो रायले रोशो, रिजवान और कॉलिन मुनरो ये स्मॉल लीग के हैं। वैसे तो काफ़ी सारे लोग रायले रोशो और रिजवान पर रुक जाएंगे, तो आप चाहो तो मुनरो के साथ में भी जा सकते हो। और शादाब खान, आरबी दसन और डेविड मिलर ये जीएल में आपके काम आने वाले हैं। अब चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं टीम कॉम्बिनेशन की। Telegram आपके लिए है ज़रूरी, ये तो आप समझ चुके हो। और दोस्तों Real11 जहाँ पर आज आपको तीन गुना विनिंग मिल रही है। अगर आप दस रुपये इन्वेस्ट कर रहे हो तो तीस रुपये आपको मिल सकते हैं। तो देरी किस बात की है, अभी Real11 को साइन अप करो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और उस पर क्लिक करके आप लोग हमें ज्वाइन कर सकते हो। Captain Rizwan, vice captain Rilee Rossouw, Colin Munro, Paul Stirling, RV Dasan, Shan Masood, इसके बाद शादाब खान, यासान उल्ला, रुमान रईस, उसामा मीर और मोहम्मद वसीम को टीम में जगह दी है। दोस्तों सभी टॉप ऑर्डर के प्लेयर टीम में पिक कर लिए मैंने, आप यहाँ पे देखिएगा। सिर्फ एक हसन नवाज़ को मैंने छोड़ा है, बाकी जितने भी टॉप ऑर्डर के प्लेयर उन्हें जगह दी है। कारण आप समझ रहे हो, क्योंकि बैटिंग विकेट देखने मिल रहा है, टॉप ऑर्डर के प्लेयर अच्छा कर रहे हैं तो उनको रखना मजबूरी सा हो जाता है। चलिए दोस्तों आप लोगों से अगली वीडियो में फिर मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत।